साथियों नमस्कार स्वागत आप सभी का एक बाद फिर से मेरे चैनल से निक्षुदा बर साथियों जैसा के आप जानते हैं इस चैनल पर आप लोगों को एक सरिस्मेंट से सम्मदित वेलफेर वीडियो रोजगार वीडियो वे अन्येशी परकार के महत्पूर्णी वीडियो देखने को मिलते रहते हैं साथियों अगर आप चैनल पर नहीं हैं अपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कहा है चैनल को सब्सक्राइब कर ले बैल आइकन हों कर ले ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप सभी को मिलते रहें और आप उसका बरपूर फाइदा उठाते रहें तो साथियों जैसे के आपको पता ही है हमारे ओर आरोपी के लिए मानिय सुप्रीम कोड ने 16 मार्च 2020 को एक आदेश दिया था जिसमें हमारी जो ओर आरोपी थी ओर आरोपी को सही बताते हुए हमारी सरकार को आदेश दिया है उसके लिए साथियों सरकार ने अभी तक इसने कोई कारवाज नहीं की ए है और तीन महिने भी कभी के गज़र चुके हैं लेकिन अभी तक कोई नहींन नाया रहा है जैसा कि PCDA को हमारे मेजर जर्ण सत्वीर सिंग ने चिट्थी लिखी थी चिट्थी में PCDA से पुछ था इसके बारे में कि OROP का जो एरियर है उसकी कारवाई कहां तक पहुची है तो PCDA ने इसमें जबाब दिया था कि उनका फाइनल टेबल मन करता ही आ रहा है सिर्फ सरकार की तरफ से OMJC रिपोर्ट का इंतजार है जैसे ही कोई OMJC रिपोर्ट सरकार की तरफ से आ जाएगी तो वो एरियर टेबल जारी कर देंगे लेकिन साथियों सरकार ने तीन महिने का इसमें वक्त मांग लिया सरकार के वकील ने सुप्रेम कोट में एप्लीकेशन दिये कि उन्हें तीन महिने का और वक्त दिया जाए इसमें और साथियों बैसे इसमें दो हजार करोड रुपे का इसमें जो एक फंड की गोशना की ती द कि आपको नहीं लगता 2,000 करोड रुपे का फंट इसके लिए काफी होगा क्योंकि साथियों मेजर जिर्द सत्विर्जी के हिसाब से तो एक जवान का कम से कम एरियर 2,500,000 रुपे बन रहा है तो इस हिसाब से तो यह फंट काफी नहीं होगा यह फंट बहुत ही कम है इसका मत 2,000 करोड रुपे का फंट तो बहुत ही कम है इतने हमारे पेंशनर इसके हिसाब से पंदरे से लेके 20,000 रुपे तक कही है अरियर हमारा बनेगा जादे इसमें नहीं बनेगा कितना पैसा में में लगाए रे टेबर जारी होने के बाद ही पता लेगा लेकिन साथियों अब इसमें 11 जुलाई 2022 के बाद में क्या होगा क्या नहीं होगा रिवी पर्टिशन जैसे इन्होंने डाला हुआ है उसका कोई फैक्ट पड़ता है या नहीं पड़ता है सरकार को वक्त दिया जाता है तो कब से तीन महीने का समय दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट कितना समय दे वक्त देगी इसको तो इसके लाश्ट कब तक होगा इन सभी के बारों में तो आगे जैसे ही कोई इनी नहीं होगा तब ही पता लगेगा फिलाल तो दोबरा दे गई छूटी सी जानकारी अगर जानकारी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें सातियों में सेयर करें मिलता हूँ अगली वीडियो में एक अन्यम हत्पुन जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार साथियो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अन्यवाद